अब हम लोग Evolution By Stages टॉपिक को स्टडी करेंगे। Evolution जैसा कि हम लोग फर्स्ट डे ही देखे थे, Evolution एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस है और कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। Evolution के दौरान Evolution प्रोसेस में धीरे-धीरे चेंजिंग होती है, जनरेशन टू जनरेशन चेंजिंग होती है। इसमें सिंपल ऑर्गेनिज्म से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म बनते हैं या कॉम्प्लेक्स ऑर्गन्स बनते हैं, और इसमें डीएनए में चेंज होता है। ये मेजर फैक्टर है, ये मेजर पॉइंट है कि डीएनए में चेंज होता है तभी ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैरेक्टर डिफरेंस चेंज ट्रांसफ़र होता रहता है। अगर ये चेंज डीएनए में नहीं होगा, क्रोमोसोम में नहीं होगा, तब मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैरेक्टर ट्रांसफ़र होंगे ही नहीं, वो डिफरेंट डिफरेंट डिफरेंस वाले कैरेक्टर ट्रांसफ़र होंगे ही नहीं, तो चेंजिंग होगा ही नहीं। उसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो बीच में जो इंटरमीडिएट कैरेक्टर्स आ रहे हैं, जो इंटरमीडिएट चेंजेस आ रहे हैं, वो चेंजेस इंटरमीडिएट चेंजेस जो धीरे-धीरे आ रहे हैं, वो चेंजेस धीरे-धीरे कैसे होने चाहिए, एक्यूमुलेट होने चाहिए, इकट्ठे होने चाहिए। ये भी एक कंडीशन है। तो क्या होना चाहिए? ग्रेजुअल प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस है, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, डीएनए में चेंज होना चाहिए और एक्यूमुलेशन ऑफ द कैरेक्टर्स होना चाहिए, accumulation of the immediate intermediary characters होने चाहिए। जो इंटरमीडिएट कैरेक्टर्स हैं उनका एक्यूमुलेट होना आवश्यक है। इस Evolution की वजह से बहुत सारे एडवांटेजेस मिलते हैं ऑर्गेनिजम्स को, कई तरीके के एडवांटेज मिलते हैं, जैसे फिटनेस एडवांटेज। फिटनेस दो फिटनेस एडवांटेज जैसे Evolution ऑफ आई की अगर हम बात करते हैं, आई के Evolution की, तो सिंपल पॉरीफेरा में और सिलेंट्रेटा में कोई ऐसा फाइलम पॉरीफेरा और फाइलम सिलेंट्रेटा में कोई ऐसा आई का कॉन्सेप्ट नहीं था। लेकिन जब प्लेटीहेलमिन्थ्स में आए या फ्लैट वर्म में आए तो देखा वहाँ पर प्लेनेरिया जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो उसमें रूडिमेंट्री आई आई स्पॉट आया, ये देखिए रूडिमेंट्री स्पॉट आया जो लाइट को परसीव हल्का हल्का कर सकता था, रूडिमेंट्री थी। इंसेक्ट्स में उससे ज़्यादा एडवांस आया कंपाउंड आई, और ह्यूमन में और सबसे ज़्यादा एडवांस आया बाइनोकुलर आइज, और उसमें कलर विजन भी आया। तो देखिए एक तरीके से इवॉल्व हुआ।
दूसरा प्रोसेस है, दूसरा चीज़ है फंक्शनल एडवांटेज आया। जैसे फेदर्स को हम अगर Evolution ऑफ फेदर्स की बात करते हैं तो फेदर्स, फेदर्स जो हैं उनका मेन फंक्शन था क्या कि वो गर्म ठंडी से बचाना और बॉडी को गर्म रखना। जैसे सबसे पहले फेदर्स अगर ब-, ध्यान देते हैं तो डायनासोर्स में, रेप्टाइल्स के डायनासोर में सबसे पहले फेदर्स रिपोर्टेड हुआ। लेकिन बाद में ये, ये फेदर्स बर्ड्स को हेल, हे, फ्लाइंग करने में भी हेल्प करने लगा। आर्कियोप्टेरिक्स की अगर हम बात करते हैं तो ये एक कनेक्टिंग लिंक है किसके बीच का, बर्ड्स और रेप्टाइल्स का। इससे क्या प्रूफ होता है? It proves that birds have evolve from reptiles. इससे पता चलता है कि बर्ड्स रेप्टाइल्स से इवॉल्व हुए हैं। Evolution By Stages टॉपिक में एक और चीज़ आता है कि ह्यूमंस जो हैं, Evolution of artificial selection. Natural selection तो नेचर करता है, इसके बारे में हम लोग पीछे काफ़ी हेडिंग्स पढ़ चुके, काफ़ी पॉइंट्स डिटेल में स्टडी कर चुके। आर्टिफिशियल सिलेक्शन भी होता है, जैसे ह्यूमन सेलेक्ट करता है, हम लोग उसको इतना डिटेल में सेलेक्ट कर चुके हैं, इतना ज़्यादा सेलेक्ट कर चुके हैं, उस पर हम इतना ज़्यादा, अ, अ, मतलब अपना एक्सपेरिमेंट कर चुके, या किसान ने ही किया, उसको चुनता चला गया, तो वो क्या हुआ, वो, अ, काफ़ी ज़्यादा हमारे इसमें यूज़ में आ गया। जैसे, जैसे कैबेज, कैबेज जो है ये, ये आर्टिफिशियल सिलेक्शन का एक बेस्ट एग्जाम्पल है। कैबेज, कॉलीफ्लावर, केल, कोलरबी और, और ब्रोकली, यस, और ब्रोकली। तो क-, कैबेज क्या होते हैं, ये शॉर्ट डिस्टेंस, ये सब वाइल्ड फॉर्म से एराइज हुए हैं। जितने भी ये, ये सब चीज़ें आई हैं ये सब वाइल्ड, वाइल्ड कैबेज से ही, वाइल्ड फॉर्म से ही ये सब एराइज हुए हैं। तो इसमें क्या हुआ देखो, तो ये वाइल्ड कैबेज है, वाइल्ड कैबेज से कैबेज आया, इसमें short distance between the leaves, leaves के बीच में कोई ज़्यादा गैपिंग नहीं थी, छोटे छोटे गैप, मतलब एक के ऊपर एक थी। ये बड फॉर्म में है पूरा। ये अरेस्टेड फ्लावर डेवलपमेंट हुआ इसमें ब्रोकली में। फ्लावर्स, इसमें कॉलीफ्लावर में, अ, भी फ्लावर्स जो थे वो बड फॉर्म में इन्फ्लोरेसेंस थे इसके। केल में लीव्स हैं जो लार्जर होती हैं, इसमें स्वेलन पार्ट हो जाता है कोलरबी में। तो ये, ये, ये क्या हो गया, एक वाइल्ड कैबेज का डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में हम उसको कई तरीके से यूज़ करने लग गए और सेलेक्ट करते चले गए उस फॉर्म को, इसीलिए क्या हो गया, आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल सिलेक्शन का एक बेस्ट एग्जाम्पल हो गया।
इसी तरीके से पिजन के भी कई फॉर्म्स को हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, जैसे फैंटियल है, जैक वो जैकोबिन है, पाउटर है। ये वाइल्ड वाइल्ड रॉक पिजन से एराइज हुए हैं सब। आर्टिफिशियल सिलेक्शन के, आर्टिफिशियल सिलेक्शन का बेस्ट एग्जांपल ये भी है। हम लोग जो गेहूँ आज का यूज़ करते हैं वीट, वो भी एक आर्टिफिशियल सिलेक्शन का ही बेस्ट एग्जाम्पल है। आर्टिफिशियल सिलेक्शन और नेचुरल सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा एक मेन डिफरेंस ये है कि artificial selection, artificial selection the selected traits are beneficial to human being, ये ह्यूमन बीइंग्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं, जबकि natural selection the selected traits provide survival advantage to the organism in a particular set of environment. एक पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में उस ऑर्गेनिज्म को जीने के लिए बहुत ही अच्छा एडवांटेज देता है। ये नेचुरल सिलेक्शन का एक बेस्ट एग्जाम्पल है। तो देखो, देखिए क्या है कि ये ह्यूमन के लिए है और वो उस जीव के लिए है कि ताकि वो उस इन्वायरमेंट में अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सके। ये एक बहुत ही मेजर डिफरेंस है किसके बीच में, नेचुरल सिलेक्शन और आर्टिफिशियल सिलेक्शन के बीच में। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने Evolution by Stages के बारे में स्टडी किया। Thank you.